दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं most demanding topic cloze test, जो कि अब ओपन हो चुका है। क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी शॉर्ट ट्रिक देने वाला हूं Cloze Test को करने की जो स्कूल लेवल से लेके कॉम्पिटिटिव लेवल तक सब में एप्लीकेबल है और आपके पांच से सात मार्क्स तो बिल्कुल पक्के हो जाएंगे सिर्फ इस एक वीडियो से। साथ ही साथ इसमें मैं आपको Cloze Test की पीडीएफ भी दूंगा और एक बुक सजेशन है वो भी दूंगा। तो वीडियो एंड तक देखें और मजे के साथ Cloze Test को पक्का कर लें। गाइस सबसे पहले हम समझते हैं Cloze Test के मीनिंग को। Cloze Test में आपको एक पैसेज दिया गया होता है और उस पैसेज के अंदर कुछ ब्लैंक्स दिए गए होते हैं और उन ब्लैंक्स को फिल करने के लिए आपको कुछ ऑप्शंस भी दिए गए होते हैं और आपको क्या करना होता है, उन ऑप्शंस में से सही ऑप्शन को चूज करना होता है और आपको मार्क्स मिल जाते हैं। लेकिन ये इतना आसान होता नहीं है क्योंकि इसके अंदर जो आप अटेम्प्ट करने बैठते हो ना तो आपको तरह तरह के विचार आ जाते हैं, आप तरह तरह की कंफ्यूजन में फंस जाते हो और मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं, बहुत डिफिकल्टी फेस करते हैं स्टूडेंट्स। लेकिन आज की इस वीडियो का मेरा पर्पस यही है कि आपको Cloze Test के अंदर मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करवाऊं। तो अगर आप मेरी बताई हुई स्ट्रेटेजी को आज फॉलो करोगे ना तो मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। इसके लिए आप मेरी जो भी स्ट्रेटेजी है उसे एंड तक देखना और उसे फॉलो करना, ठीक है जी। अब सबसे पहले आपको यह जानने की जरूरत है कि Cloze Test के जरिए, Cloze Test के थ्रू आपका जो एग्जामिनर है वो आपसे चाहता क्या है। वो आपसे चाहता है आपकी अंडरस्टैंडिंग को टेस्ट करना। जो एग्जामिनर की समरी आती है ना, उसमें उसने साफ साफ कह रखा है कि हम चाहते हैं हमारे स्टूडेंट्स की अंडरस्टैंडिंग को चेक करना कि उसके अंदर कितना दिमाग है। वो किसी भी टॉपिक को, ये जो पैसेज होता है वो टॉपिक ही तो होता है, कोई कोई कहानी ही तो होती है, उस कहानी को वो कितना समझ पाता है ये हम देखना चाहते हैं। यानी आपको क्या करना है, आपको अपना सेंस अप्लाई करना है। दोस्तों याद रखना, English के अंदर तो सेंस की वैसे भी बहुत वैल्यू है, बहुत इंपॉर्टेंस है आपके सेंस की। तो आपको ये पैसेज दिया गया होगा, उसमें आपको अपना सेंस लगाना है, उसको समझने की कोशिश करनी है और तभी आप उसे अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे और आप पूरे मार्क्स लेके आओगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताता हूं एक स्टेप वाइज एक टेक्निक है, स्टेप फॉलो करने हैं आपको, जिन्हें फॉलो करने के बाद आप इसे इजीली अटेम्प्ट कर पाओगे। तो अब शुरू करते हैं हमारी स्ट्रेटेजी। दोस्तों Cloze Test को अटेम्प्ट करने की स्ट्रेटेजी बताने से पहले मैं आपको कुछ सजेस्ट करना चाहूंगा। आप English को प्रिपेयर करने के लिए बुक्स और नॉवेल्स तो पढ़ते ही होंगे। एक बुक मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूं, बुक का नाम है Audit of a C A और ये लिखी है सीए रुचा सारडा जी ने। अब इस बुक के अंदर क्या है, इसके अंदर एक सीए स्टूडेंट का स्ट्रगल बताया गया है और इससे आपको क्या होगा, आपको इंस्पिरेशन मिलेगी। जैसे आपने थ्री इडियट्स मूवी देखी थी, उसके अंदर आपको इंस्पिरेशन आई थी, आपको भी मोटिवेशन मिला था, आपकी लाइफ पे बहुत बड़ा इफेक्ट आया था उसकी वजह से। ठीक इसी तरह ये बुक भी है, अमेजॉन पे सबसे ज्यादा सेलिंग बुक यही है। तो बहुत अच्छा लेवल है, मुझे लगा कि आपको बता दूं, आपका फायदा हो जाएगा, आपको अच्छा लगेगा, इंस्पिरेशन मिलेगा। तो ये आप परचेस कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाके इसको परचेस कर सकते हो। अब बात करते हैं हम हमारे cloze test की, कैसे आपको स्ट्रेटेजिकली cloze test को अटेम्प्ट करना है। भाई सबसे पहले तो आप क्या करना, आप सबसे पहला स्टेप ये रखना कि जो भी cloze test है उसकी दो से तीन लाइन आपको शुरू में पढ़नी है। दो से तीन लाइन कैसे, जैसे यहां से आपका cloze test स्टार्ट हुआ तो आपको शुरू की दो तीन लाइन को पढ़कर एक आइडिया लेना है कि क्या आपका टॉपिक है, cloze test का जो टॉपिक है उसे आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, पहला हमारा क्या स्टेप रहा कि हमने आइडेंटिफाई करना है हमारे टॉपिक को। ठीक है, अब मैं ऐसे ही नहीं बोलूंगा, मैं आपके साथ साथ ना इसे अटेम्प्ट भी करके दिखाऊंगा। जी हाँ, जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बता रहा हूं, जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूं, उनको फॉलो भी अभी अभी करेंगे, बिल्कुल अभी करेंगे। इसलिए बिल्कुल अभी अगले पांच मिनट तक ना सारे काम छोड़ के पूरा अपना अटेंशन यहीं पर रखना। अभी मैं स्टार्ट करूंगा ssc के एग्जाम से, उसके बाद हम बैंकिंग के एग्जाम भी देखेंगे, तरह तरह के एग्जाम के cloze test को हम अटेम्प्ट करेंगे। किसी का भी कोई नुकसान नहीं होगा, कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो, आप सबके लिए फायदा होगा। ठीक है, अभी ssc का एग्जाम देखते हैं। तो जैसे कि आपकी स्क्रीन पे आया ही हुआ है, यहाँ पे ये S S C income tax and central excise के एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है जी, सो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें देखना दो तीन लाइन में कि टॉपिक क्या है हमारा। मैंने पढ़ना स्टार्ट किया तो पहली लाइन लिखी थी the Aryans, और फिर ब्लैंक आ गया, जैसे मैंने आपको बताया था इसमें एक ब्लैंक दिया गया होता है about northern Asia and Europe over the wide grass lands. देखो मैं जैसे ही पहली लाइन पढ़ी मुझे आइडिया हो गया कि ये टॉपिक आर्यंस के बारे में यानी इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड है। ठीक है, ये मुझे क्लियर हो गया। नेक्स्ट मैंने आपको क्या करना है आपको बताता हूँ। स्टेप टू आपका ये होना चाहिए कि आपको जो ऑप्शन हैं उनको देखना है और उनमें से एलिमिनेट करने हैं गलत ऑप्शन जो आपको दिख रहे हैं कि भाई ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते, उन ऑप्शंस को आपको एलिमिनेट करना है, यानी उन्हें तो हटा देना है। सबसे आपका सेकंड स्टेप ये होगा। तो आइए, पहला हमारा ब्लैंक क्या था, the Aryans, और डैश लगा हुआ था अबाउट नॉर्दर्न एशिया, और ऑप्शन क्या क्या दे रखे थे, वेंडर्ड, वेंडर्ड का मतलब होता है घूमना, और वंडर्ड, वंडर्ड मतलब हैरान हो जाना, वर्क मतलब काम करना, वरीड मतलब परेशान हो जाना, चिंतित हो जाना। अब मुझे दिख रहा है कि आर्यंस ने क्या किया होगा, नॉर्दर्न एशिया में क्या क्या करा होगा, उन्होंने घूमे होंगे, आए होंगे, उन्होंने कोई वर्क तो नहीं किया होगा, उन्होंने वरीड भी नहीं हुए होंगे, भाई आए होंगे, घूमे होंगे, उन्होंने वहां पे रास्ता तय किया होगा, यही तो किया होगा। इसलिए मुझे लगा कि वर्क बिल्कुल नहीं होगा, वरीड बिल्कुल नहीं हो सकता, इलॉजिकल है, और वंडर्ड भी नहीं होगा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, वेंडर्ड ही होगा। तो मैंने यहां ज्यादा कुछ नहीं किया, मैंने अपनी अंडरस्टैंडिंग लगाई कि आर्यंस यहाँ काम करने थोड़ी आए थे, आर्यंस ये चिंतित होने थोड़ी आए थे। तो एलिमिनेशन प्रोसेस आपको फॉलो करना है। करा, बिल्कुल करा।
तो सेकंड स्टेप आपको क्लियर हो गया। अब थर्ड स्टेप जो आपको याद रखना है भाई, जब भी आप एग्जाम में जा रहे हो, आप cloze test आपको पता है आपको करना है, तो इसके अंदर आपको जो जनरल वोकैब है ना आपकी, वो जरा अच्छे से करनी है। जनरल वोकैब क्यों, अब उसके पीछे के रीजन सुनो। इसमें जो भी आपसे पूछा जाता है वो कोई हार्ड एंड फास्ट वोकैब नहीं पूछे जाते, क्योंकि पर्पस आपकी वोकैब चेक करना नहीं है, पर्पस तो है आपकी अंडरस्टैंडिंग को देखना कि आपने आर्यंस का जैसे ही टॉपिक देखा तो क्या आपको आइडिया हुआ कि आर्यंस के बारे में बात कही गई है, तो यहाँ पे वरीड तो आ सकता था, कोई बड़ी बात नहीं थी, worried about Northern Asia sentence तो तब भी सही हो जाता कि आर्यंस चिंतित थे किसके बारे में, नॉर्दर्न एशिया के बारे में। लेकिन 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 मुझे पता है आर्यंस यहाँ पे चिंतित होने थोड़ी आए थे, मेरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग मुझे कह रही है कि वो यहाँ घूमने आए थे, घूम रहे थे, यहाँ पर आए थे, ठीक है, इसलिए मैंने वेंडर्ड लगाया। तो समझ रहे हो जो मैं आपसे कहना चाह रहा था कि क्या पर्पस है, आपकी अंडरस्टैंडिंग को चेक करना, आप कितना कॉम्प्रीहेंड करते हो टॉपिक को, ठीक है जी। इसलिए जनरल वोकैब आपकी अच्छी होनी चाहिए, साथ ही साथ जो आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच है, प्रेपोजिशंस हैं, आपके कंजंक्शंस हैं, उनके बारे में भी आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो होनी ही चाहिए, क्योंकि ज्यादातर तो वोकैब आपसे पूछेगा, जो यहाँ आपसे जो पूछा जाएंगे, जो क्वेश्चंस होंगे वो बेसिकली बेस्ड होंगे आपके वोकैब पे, लेकिन प्रेपोजिशंस भी आती हैं, कंजंक्शंस भी आती हैं, वर्ब भी आ जाएगी, टेंस के भी कोई ना कोई रूल कभी कभी पूछेगा, तो ये भी आपको थोड़ा थोड़ा एक आइडिया, बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखना, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं उसी कंसंट्रेशन के साथ जैसे भी हम चल रहे हैं। नेक्स्ट क्या कहा उसने, नेक्स्ट लिखा है भाई and Europe over the wide grass lands, ठीक है, but as their numbers grew, जैसे उनके नंबर्स बढ़े यानी उनकी संख्या बढ़ी, and the climate became drier, और क्लाइमेट क्या हो गया, जलवायु क्या हो गई, ड्रायर हो गई, सूख गई। एंड the land, और जो आपकी जमीन थी वो क्या हो गई, डैश। लैंड क्या हुई होगी, जमीन क्या हुई होगी, अब दिमाग लगाओ, आओ वही बेसिक अंडरस्टैंडिंग, आते हैं हमारे ऑप्शंस पे। लैंड क्या हो गई, ग्रासफुल हो गई होगी, नहीं ग्रासफुल थोड़ी हुई होगी। दूसरा देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा ग्रीन, लैंड क्या हो गई, ग्रीन हो गई होगी। अच्छा उसके आगे के लाइन के लिखे and the land there was not, फिर आगे कुछ हमें इतना आइडिया नहीं हुआ कि आगे क्या कहना चाहता है, लेकिन इतना पता है कि जब आर्यंस यहाँ पे आए और जलवायु क्या हो गई, ड्रायर हो गई, सूख गई। नेगेटिव बात है कि नहीं, जलवायु सूख गई तो जो जमीन है वो क्या हुई होगी बताओ ना मुझे, जमीन पे क्या हरियाली छा गई होगी, क्या वहां पे फसलें लग गई होंगी, नहीं, जमीन भी क्या हुई होगी, वो ग्रासलेस हुई होगी, वो डेड हुई होगी या ग्रासलेस हुई होगी। जमीन डेड नहीं होती, वो बैरन होती है, ठीक है जी। तो यहां पे आंसर क्या होगा, ग्रासलेस होगा, क्योंकि जब जलवायु गर्म हुई तो जमीन भी क्या हो गई हमारी, ग्रासलेस हो गई। तो हो ना हो इसका करेक्ट आंसर मुझे दिख रहा है ग्रासलेस हो जाएगा, होगा कि नहीं मुझे बताओ, मैं कुछ अलग से कह रहा हूं क्या, नहीं। क्या इसके अंदर वोकैब टफ आ रही, ग्रासलेस का मतलब नहीं पता आपको, पता है क्या यहां पे मैं यहां पे ग्रासफुल लगा दूं या ग्रीन लगा दूं, नहीं, तो सब कुछ बेस्ड है आपके सेंस के ऊपर। आइए अब आते हैं हमारे नेक्स्ट वाले जो फिल इन the blanks है उसको देखते हैं। नेक्स्ट है भाई Became drier and the land, उसके बाद क्या लिखा, ग्रासलेस हो गई, और फिर क्या था, there was not, और फिर डैश लग रहा था, there was not dash food, यहाँ पे क्या नहीं था, फूड नहीं था। कितना फूड नहीं था, there was not full food, full food नहीं था, नहीं ये तो कुछ बात नहीं हुई। There was not enough food, enough food यहाँ मुझे देखते ही पता चल गया कि वहां पे पर्याप्त खाना नहीं था। इनफ का मतलब काफी होता है कि नहीं। जब आपकी लैंड ड्राई हो गई, आपकी जो लैंड ड्राई हो गई, जल जलवायु ड्राई हो गई, लैंड आपकी ग्रासलेस हो गई, वहां पे वो नहीं बची, हरियाली नहीं बची, तो आपका खाना क्या हुआ होगा, खाना काफी आपके लिए नहीं बचा था, ऐसे ही तो हुआ होगा। तो हो ना हो इसका आंसर मुझे पहले ही दिख गया, इनफ होना चाहिए। तो यहां मैंने देखा कि अगर मैं बेसिक अंडरस्टैंडिंग अपनी अप्लाई कर रहा हूं, अपनी जनरल वोकैब अप्लाई कर रहा हूं, तो ईजिली मैं सही आंसर भी ढूंढ पा रहा हूं। नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। फिर लिखा है dash they were forced to move to other parts. Okay okay, तो भाई उन्हें क्या होना पड़ा, उन्हें फोर्स होना पड़ा, मजबूरी, उन्हें अदर पार्ट्स में जाना पड़ा वर्ल्ड के, मतलब और जगह शिफ्ट करना पड़ा। तो यहाँ पे अब आपको जो ऑप्शन दिए हुए हैं, देखो कंजंक्शन आ गई आपकी, सो दे रखा है, एज they रखा है, because they रखा है, येट। तो यहाँ पे बिल्कुल आवाज अपने आप ही निकल रही है कि जब पानी नहीं था, खाना नहीं था, तो उन्हें वहां जाना पड़ा, कहां, अदर पार्ट्स में। और तो के लिए, इसलिए के लिए क्या आता है बता दो, तो सो ही तो आता है। एज येट के बारे में मैं क्यों सोचूंगा, एज येट का तो यहाँ कोई सेंस ही नहीं बन रहा। अगर हमने बेसिक अगर पढ़ रखे हैं कंजंक्शन प्रेपोजिशन, तब भी हमें पता ही लग रहा है। तो यहां मैंने बिल्कुल अपने कॉन्फिडेंस के साथ सो लगा दिया। आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ता हूं, आगे का देखता हूं आगे क्या कह रहा है। ओके जी, तो यहां पे हमने देखा they were forced to move to other parts of the world in search of, किस सर्च में, किस चीज से परेशान थे वो, क्या नहीं मिला था उन्हें वहां पे। मुझे पता है, देखो अगर मुझे इंडियन हिस्ट्री इतनी भी नहीं मालूम तब भी मुझे समझ में आ रहा है कि बात क्या चल रही है, मैं कॉम्प्रिहेंड कर रहा हूं। भाई क्या नहीं मिल रहा था, खाना नहीं मिल रहा था ना, तो किसकी तलाश में गए होंगे, खाने की तो तलाश में गए होंगे। ऑप्शंस क्या क्या है, रिचेस, क्या वो बहुत सारे अमीरी की तलाश में गए होंगे, पैसों की तलाश में गए होंगे, मनी की तलाश में गए होंगे, नहीं। शेल्टर, शेल्टर की तलाश में गए, नहीं भाई फूड की तलाश में तो गए थे, वहां फूड नहीं मिला था, जमीन सूख गई थी, वहां घास नहीं रही थी। तो आंसर क्या हो जाएगा, फूड, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपके सामने करके दिखाया है, एग्जाम में आ चुका है, ssc के एग्जाम में आप जैसे कि आसानी से देख भी सकते हो। अब जो अगले पांच ऑप्शन हैं उनका जवाब आप मुझे बताओगे, आप इसे कंप्लीट करोगे और आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके इनका सही आंसर दोगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे बैंकिंग के एग्जाम में देखते हैं कि उसमें क्या पूछा जा रहा है, और उसके बाद हम देखेंगे जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम जो बहुत ज्यादा अभी आने ही वाला है, ssc C G L tier two का है, तो वो भी हमें देखना है। ठीक है जी, तो अभी बैंकिंग का एग्जाम देखते हैं, आइए। दोस्तों आपको एग्जाम पास कराने का ठेका ले लिया है मैंने और इसीलिए आपके लिए पूरे cloze test की पीडीएफ बना दी है। आपको क्या करना है, बस Dear Sir के इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाना है और उसे फॉलो कर लेना है, वहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो वहां हमने उस पीडीएफ के अंदर आपके लिए कुछ एक्सरसाइज भी दे रखी है, आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं, वहाँ आंसर भी दे रखे हैं, आंसर से आप मैच भी कर सकते हैं अपनी प्रैक्टिस को। ठीक है जी, अभी हम क्या करने वाले हैं, अभी हम देखेंगे बैंकिंग के एग्जाम में जो Cloze Test आए हैं उसको देखेंगे, उसके बाद देखेंगे ssc के मेंस में जो Cloze Test आए हैं उसको। तो बैंकिंग का एग्जाम से स्टार्ट करते हैं। तो वही स्ट्रेटेजी रखनी है हमें अपनी, कुछ नया नहीं करना। तो क्या है, स्टार्टिंग देखते हैं जल्दी से, एक दो लाइन देख लेते हैं। Depending upon how humanity chooses to use it, technology can enhance. और देखो यहाँ टेक्नोलॉजी के बारे में है, दो लाइन पढ़ के ही मुझे पता चल गया। ठीक है जी, अब फिल इन the blank देखते हैं क्या है इसके अंदर। Can enhance और डैश, कि जो टेक्नोलॉजी है वो इनहांस कर सकती है, बढ़ा सकती है किसी चीज को, अच्छा कर सकती है, या फिर क्या कर सकती है, बुरा कर सकती होगी, यही तो आएगा। ऑप्शंस देखते हैं, ऑप्शंस क्या है। डिप्रेस कर सकती है, नहीं। फिनिश कर सकती है, नहीं, फिनिश तो बिल्कुल खत्म थोड़ी कर देगी, नहीं। प्रॉब्लम कर सकती है, प्रॉब्लम कोई वर्ब यहां पे है ही नहीं। ठीक है जी, यहां हिंडर एक मेरे को वर्ड नजर आ रहा है जिसका मतलब होता है रुकावट, तो यहां मुझे करेक्ट आंसर मेरा मिल गया, क्या आएगा, हिंडर आएगा। बहुत इजीली मैंने देख लिया। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। एनी एस्पेक्ट इनहांस और hinder any aspect of life, the realm of interpersonal communication generally feels the impact first. फिर आगे आ गए, many times throughout history humanity has changed a modes of communication as society itself has dash. क्या है भाई, मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन को सोसाइटी क्या करती है, अब देखते हैं ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं। इवॉल्व करती है, पहले ही वर्ड से मुझे पता चल गया जी, इवॉल्व का मतलब ही यहां पर क्या होता है, पैदा करना, किसी चीज को बनाना, ठीक है जी, फॉर्म करना, फॉर्म ही तो करती है सोसाइटी ने, जिसने खुद ने फॉर्म किया है कम्युनिकेशन को। तो यहां पर मेरा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इवॉल्व। डिस्ट्रॉयड तो यहां बनना ही नहीं था, इलॉजिकल था। प्लेज का मतलब भी यहां कुछ नहीं बन रहा था। एक्सटिंग्विश का मतलब भी क्या होता है, एक्सटिंग्विश कर देना, खत्म कर देना, नष्ट कर देना। नष्ट नहीं करते कम्युनिकेशन को, मोड ऑफ कम्युनिकेशन को इवॉल्व करते, क्रिएट करते, फॉर्म करते हैं। ठीक है, इस तरह से आप इसको आगे भी कर सकते हो। मैं चाहता हूं कि आपको मैं एक एक तरीका बता दूं, एक वे बता दूं इसको अटेम्प्ट करने का। तो ये था बैंकिंग के एग्जाम का। अब अगले के जो आगे के इसके जो क्वेश्चंस है वो आप खुद भी अटेम्प्ट कर सकते हो, मुझे पूरी उम्मीद है। अब हम देखते हैं ssc के एग्जाम को। दोस्तों अब देख लेते हैं ssc के मेंस में, सीजीएल के मेंस में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसमें किस तरह का Cloze Test आता है। तो इसके अंदर देखो स्टार्टिंग क्या है, वही है, childhood is a time when there are. अब इसके अंदर भी चाइल्डहुड के ऊपर है, टॉपिक पता चल गया है। आइए अब उसी माइंडसेट से आगे बढ़ते हैं। Childhood is a time when there are, childhood एक टाइम होता है, एक वक्त होता है जहां पर क्या होता है, there are dash responsibilities to make life difficult. वहां पे क्या होती है, थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है लाइफ को डिफिकल्ट करने की। ऐसे ही तो कहना चाह रहा है ये, सच बताओ ये कहना चाह रहा है ना। ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है भाई। ऑप्शंस के अंदर इसमें लिखा हुआ है मैनी, बहुत सारी होती है, नहीं चाइल्डहुड में तो कम होती है ना, और कम के लिए कौन कौन सा आएगा, यानी मैनी तो कट गया, मोर भी कट गया, लिटिल और फ्यू बचे। यहां पे मैं लगाऊंगा फ्यू, क्योंकि लिटिल जो होता है वो जो होता है अनकाउंटेबल के लिए इस्तेमाल होता है और फ्यू काउंटेबल के लिए होता है, तो काउंटेबल हो सकती है प्रॉब्लम्स, तो इसलिए मैंने यहाँ पे आसानी से फ्यू लगा दिया। अच्छा अगर एक बात बताओ, अगर मैं आपको ना बताऊं एग्जाम का नेम तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? नहीं फर्क पड़ेगा भाई, हमें तो Cloze Test का एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है और सही आंसर लिख के आना है। नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या कह रहा है ये, if a child dash good parents he is fared looked. Okay, अगर एक चाइल्ड है और फिर फिल इन ब्लैंक आ गया गुड पेरेंट्स। अब ऑप्शन में देखो क्या क्या है, ऑप्शन में है अगर एक चाइल्ड के हैज पेरेंट्स होगा, will have parents होगा, हैड पेरेंट्स होगा या have parents होगा। चाइल्ड सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ हैज आएगा, सिंपल सा रूल था। सेंटेंस बना दो, क्या बन गया सेंटेंस? सेंटेंस बन गया जी if a child has good parents, अगर एक चाइल्ड के पास अच्छे पेरेंट्स हैं। तो देखो आसानी से हो रहा है, मैं पूरा पूरा सॉल्व भी करा दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं मैं आपको एक रास्ता दिखा दूं जिसको फॉलो करने के बाद आप इनमें ज्यादा से ज्यादा मार्क्स स्कोर करो। मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं वो रास्ता आपको दिखा चुका हूं, आपको मैंने वो आंखें दे दी हैं। आगे बढ़ते हैं, चलो थोड़ा सा और। He is fed, उसको खिलाया जाता है। लुक्ड डैश एंड लव्ड, अब पेरेंट्स क्या करते हैं, खाना खिलाते बच्चे को। लुक्ड आफ्टर, अब लुक्ड आफ्टर अगर आपने एक वर्ड सुना हो लुक आफ्टर यानी ख्याल रखने के लिए, तो आपको ऑप्शन भी देखने की जरूरत नहीं थी, लेकिन ऑप्शन में मैं जाऊंगा और देखूंगा यहाँ पे क्या लुक के साथ आफ्टर आएगा, बिल्कुल आएगा। लुक एट आएगा, नहीं नहीं। लुक अराउंड आएगा, नहीं, बिल्कुल अलग है, इनकी मीनिंग अलग जा रहे हैं। मुझे पता है बात क्या चल रही है, बात पेरेंट्स की चल रही है, ख्याल रखने की चल रही है, ख्याल रखने के लिए लुक आफ्टर आएगा। देख रहे हो आप क्या आपका सेंस चेक करना चाहता है एग्जामिनर, वो आपको दे रहा है ऐसे वर्ड जिसमें आप कंफ्यूज हो जाओ, लेकिन आप नहीं होंगे, आप नहीं होंगे क्योंकि आपने शुरू में ही पता कर लिया था कि टॉपिक का नाम क्या था। तो दोस्तों इस तरह से आप पूरा का पूरा भी ये Cloze Test कर सकते थे, बहुत इजीली कर सकते थे। अब आपके साथ में कोई भी Cloze Test आ जाए, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप उसे अच्छे से अटेम्प्ट करोगे। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर आपके लिए Cloze Test के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करें और आप शेयर तो करते ही, मैं चाहता हूं और अच्छे से शेयर करें, वीडियो को अपने हर साथी तक पहुंचाएं, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों नहीं किया है, जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए वीडियोस के। और अभी जो मैंने आपको बुक रिकमेंड करी थी, बहुत अच्छी बुक है, बुक है, आपको बड़ा अच्छा लगेगा, इंस्पिरेशन मिलेगी, आपको स्ट्रगल अच्छा लगेगा कि कैसे एक स्ट्रगल करने के बाद लाइफ को फाइट करा है, बड़ा हार्ड फॉट लाइफ के बाद उनने अचीवमेंट हासिल करी है। वो आप कहानी सुनोगे तो आपको बड़ा मजा आएगा, आपकी रीडिंग स्किल भी इंप्रूव होगी। तो वो बुक अगर आप चाहें तो बाय कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको बड़ा मजा आएगा, मुझे बड़ा मजा आया था। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।